Hello friends, welcome to Ssc coaching center. दोस्तों आज के वीडियो हम देखेंगे औसत यानी कि average के क्वेश्चन, और आज का वीडियो आप पूरा देखेंगे तो आपको मालूम हो जाएगा कि किस तरीके के सवाल प्रश्न पूछे जाते हैं एग्जाम में और आपको उन्हें कैसे करना चाहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला सवाल है, प्रथम 80 प्राकृत संख्याओं का औसत क्या होगा? Average पूछ रहा है, 80 संख्याओं का average पूछ रहा है क्या होगा। तो आप क्या करेंगे, लगातार संख्या है, प्राकृतिक का मतलब क्या होता है, लगातार। लगातार जैसे एक, दो, तीन, चार, ऐसे आप कहां तक जाएंगे, 80 तक जाएंगे। इस तरीके एक से लेकर 80 तक, इस तरीके से लगातार संख्याओं का औसत पूछ रहा है वो क्या होगा। तो इस तरीके का सवाल कभी भी आपसे पूछा जाए, आपको मैं ट्रिक जो बता दे रहा हूं उसे आपको याद रखना है कि जब भी जब भी आपकी संख्याओं के बीच का अंतर समान रहेगा, जैसे यहां पे एक में और दो में एक का अंतर, दो में तीन में एक का अंतर, तीन में चार में एक का अंतर, जब भी आपका संख्याएं लगातार जो चल रही हैं उनका अंतर अगर समान रहेगा तो ट्रिक होती है first plus last divided by two, याद रखना, ठीक है। तो फर्स्ट आपकी कौन सी संख्या है, एक है, प्लस लास्ट संख्या आपकी 80 है और डिवाइड में दो है। अब 80 और एक को जोड़ेंगे तो इक्यासी हो जाएगा और डिवाइड अगर आप दो से करेंगे तो चालीस दशमलव पांच हो जाएगा। ये आपके सवाल का बिल्कुल सही आंसर है। क्या नहीं कर पाओगे? लेकिन सभी प्रश्न ऐसे नहीं है इस वीडियो में। आप सोचेंगे हम तो सीख गए भाई, अब क्या करेंगे वीडियो को पूरा देख के। सभी प्रश्न ऐसे नहीं है, सभी टाइप के क्वेश्चन हैं जो इंपॉर्टेंट रहते हैं। चलिए अब देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है, लगातार 20 तक की प्राकृत संख्याओं के वर्गों का औसत क्या होगा। मैंने पहले ही बोला था कि पहला सवाल आप सीख गए तो यह मत समझना कि सभी प्रश्न ऐसे हैं। अब देखिए दूसरा टाइप का क्वेश्चन आ गया, लगातार 20 तक की संख्याओं के वर्ग। लगातार यानी कि एक का वर्ग, दो का वर्ग, तीन का वर्ग, ऐसे ही कहां तक, 20 तक के वर्ग का औसत पूछा है क्या होगा। तो इसके लिए मैं आपको एक फॉर्मूला बताने वाला हूं, n plus one into two n plus one divided by six. इसको नोट कर लेंगे तो समझ लीजिए आप इस तरीके के सब प्रश्नों को बना पाएंगे। एन की वैल्यू होती है अंत वाली संख्या, लास्ट वाली संख्या, ठीक है, ये एन की वैल्यू होती है। तो एन आपका कितना है, एन आपका 20 है और 20 में जोड़ देंगे एक तो 21 हो जाएगा। मैं डायरेक्ट 21 लिख लेता हूं। इंटू एन की वैल्यू मेरी कितनी है, 20 है, तो 20 का मल्टीप्लाई 2 से करूंगा 40, 40 में जोड़ दूंगा एक, 41 हो जाएगा। डिवाइड में कितना भाई, 6 है, ठीक है। चलो कटाऊंगा मैं इसको, अब 3 से कटेगा दो बार में, 3 से कटेगा 7 बार में, और 7 का मल्टीप्लाई कर दो पहले 41 से, 7 एक कम 7, 7 चौक 28। अब 2 से डिवाइड है, ठीक है, कर दो भाई, 2 से डिवाइड करेंगे 2 एक कम 2, दो एक कम दो कटा, दो चौके आठ, दो त्रिका छह, एक बच्चे का नहीं जाएगा, दस में लग जाएगा, दस हो जाएगा, दो पंजे दस, एक सौ तैतालीस दशमलव पांच ये आपके प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है। जब वर्ग दिए गए हों तब की बात है, ये फॉर्मूला आप याद रखना। अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला सवाल है, प्रथम सोलह प्राकृत संख्या के घनों का औसत क्या है? अब दे रखा है घन का औसत सोलह तक, प्राकृत सोलह, जैसे एक का घन, दो का घन, तीन का घन, ऐसे ही कहां तक सोलह का घन, ठीक है, घन का औसत क्या था। तो पहले हमने देखा था वर्गों का, अब आप बात कर रहा है वो घन का, तो इसके लिए तो अलग फॉर्मूला होगा, स्क्वायर के लिए अलग और क्यूब के लिए अलग। तो क्या रहेगा अलग से नोट कर लेना, n into n plus one का whole square divided by four, इसको याद रखना घनों का औसत निकालने के लिए। तो n क्या होगा, n अंत वाली संख्या होती है, मैंने आपको बताया है। आपका ये 16 इंटू सोलह में जोड़ दो एक सत्रह और सत्रह का कर दो वर्ग, तो सत्रह का वर्ग कितना होता है, टू एट्टी नाइन होता है, ठीक है, डिवाइड में फोर है। चलिए फोर से सिक्सटीन कट जाएगा फोर टाइम में, और फोर का मल्टीप्लाई हो जाएगा इस संख्या से, चार नेम छत्तीस का छह, कैरी का तीन, चार अट्ठे बत्तीस, बत्तीस में जोड़ दो तीन तो पैंतीस, फिर से कैरी का तीन, चार दुने का आठ और कैरी का तीन ग्यारह, ग्यारह सौ छप्पन आपके सवाल का बिल्कुल सही जवाब है, बिल्कुल सही। क्लियर हुआ सभी को? चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला सवाल है, प्रथम इक्यावन प्राकृत सम संख्याओं का औसत ज्ञात करें। प्रथम इक्यावन प्राकृतिक सम संख्या, देखिए पहली सम संख्या दो, फिर चार, फिर छह, फिर आठ, ये सम संख्या है। अब कहां तक है ये? पहली इक्यावन संख्या, यानी कि सम संख्या, सम संख्या की बात करा ना उसने, तो प्रथम इक्यावन। अभी तक देखिए एक दो तीन चार, कितनी सम संख्या हुई? चार, और चार का डबल करोगे आप आठ संख्या तक पहुंच गए। ऐसे ही आप इक्यावन का डबल करोगे तो एक सौ दो पे पहुंच जाओगे। एक सौ दो में क्या होगा? इक्यावन संख्या सम होंगी और इक्यावन संख्या विषम, ये सम और ये क्या विषम होंगी, ठीक है। तो हमारी जो लास्ट की इक्यावन नंबर की जो संख्या रहेगी सम, वो कौन सी हो जाएगी? वो एक सौ दो होगी कि नहीं होगी? क्लियर है? और सभी के बीच का अंतर देखो, दो दो का समान अंतर चल रहा है। मैंने पहले क्वेश्चन में बताया था कि अगर संख्याओं के बीच का अंतर समान रहे तो first plus last divided by two, trick बताया था। फर्स्ट आपका दो है, लास्ट आपके पास एक सौ दो है, डिवाइडेड बाय टू, दो और एक सौ दो, एक सौ चार हो जाएगा, डिवाइडेड बाय टू कर दो, कितना आ जाएगा भाई फिफ्टी टू। ये प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब, बिल्कुल सही आंसर आपको मिल गया है। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला सवाल है, लगातार छियालीस तक के प्राकृत सम संख्या का औसत क्या होगा? देखिए इस सवाल को आप वेरी वेरी इंपॉर्टेंट लिख सकते हैं क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट लगा लीजिए। उसने बोला है लगातार छियालीस तक, ये जो तक है इसका मतलब क्या है, आपको छियालीस से आगे नहीं जाना, छियालीस से आपको आगे नहीं जाना। आपको जो सम संख्या ना, देखिए सम संख्या की बात कर रहा है, प्राकृतिक का मतलब लगातार होता है, लेकिन छियालीस तक लगातार केवल, उसने छियालीस सम संख्या नहीं बोला। देखिए पहली सम संख्या दो, फिर चार, फिर छह, फिर आठ, ऐसे ही कहां तक, छियालीस तक जाएंगे, केवल केवल छियालीस तक। अगर वो छियालीस सम संख्या कहता तो छियालीस का डबल कर लेते हम, जैसे पिछले क्वेश्चन में किया। लेकिन जब छियालीस तक उसने बात की तो छियालीस तक ही रहना है, उससे आगे नहीं जाना, छियालीस से आगे नहीं जाना। तो देखो अंतर समान चल रहा है सभी में, जब अंतर समान चले तो first plus last divided by two, तो फर्स्ट आपका दो, लास्ट आपका छियालीस डिवाइडेड बाई टू, दो और छियालीस अड़तालीस डिवाइडेड बाई टू, आंसर आ गया चौबीस। दो सेकंड, पांच सेकंड, दस सेकंड, कितना समय लोगे आप इस सवाल के लिए? चलिए अब देखते हैं अगला सवाल। अगला प्रश्न है, प्रथम बारह तक के सम संख्याओं के वर्गों का औसत क्या होगा? देखिए हमने जो पहले सीखा था वो लगातार संख्याओं के वर्ग थे, यहां पर सम संख्याओं के वर्ग हैं, जैसे दो का वर्ग, फिर चार का वर्ग, फिर छह का वर्ग, ऐसे ही कहां तक, बारह तक के वर्ग। ये जो तक दे देता है ना, उससे आगे हमें नहीं जाना। अगर वो बारह संख्या कहता, बारह सम संख्या कहता तो बारह का डबल चौबीस पे पहुंचते हम, लेकिन केवल बारह तक बोला तो बारह से आगे नहीं जाना। क्लियर हुई ना बात? अब देखना ये सम संख्याओं के वर्ग है ना, और जो हमने पहले सीखे वो लगातार संख्या के सीखे, तो इसके लिए कोई अलग फॉर्मूला होना चाहिए। तो लिखिए n plus one into n plus two divided by three. Note कर लेना भाई, n की वैल्यू आपको पता है ये वाली संख्या रहती है, तो n आपका बारह, बारह में जोड़ देंगे एक तेरह हो जाएगा, इंटू n आपका बारह, बारह में जोड़ देंगे दो चौदह हो जाएगा, डिवाइडेड बाई थ्री है। ठीक है, पहले तेरह का और चौदह का मल्टीप्लाई कर दो, चौदह त्रिक का बयालीस, बयालीस का दो, कैरी का चार, चौदह एक कम चौदह, चौदह में चार जोड़ो अट्ठारह, एक सौ बयासी हो गया। डिवाइड करना है तीन से, कर दो भाई, तीन से डिवाइड, तीन छिंग अठारह, ना जाने का भाई जीरो, दो हो जाएगा, बीस हो जाएगा, ठीक है। अब बीस में तीन छिंग अठारह कटेगा। अब यहाँ पे दशमलव लगेगा, क्योंकि तीन से मैं कटा दूँगा, तीन छिंग अठारह, ना जाने का ज़ीरो, ठीक है, ना जाने का ज़ीरो। जब यहाँ पे कोई संख्या पूरी पूरी कट जाती है और दूसरी संख्या में भाग नहीं जाता तो यहाँ पे ज़ीरो आ जाता है। अब इसमें भाग नहीं जाएगा, अब दशमलव लगेगा और इसके आगे ज़ीरो लग जाएगा, यानी कि बीस हो जाएगा। बीस हो गया ना तो तीन छिंग अठारह, भाई बीस में से अठारह कटा, दो बचेगा, फिर से बीस, फिर से तीन छिंग अठारह, फिर से तीन छिंग अठारह, ऐसे ही ये चलता रहेगा। तो इसको आप क्या लिख सकते हैं, साठ दशमलव छह सात, भाई छह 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 चलता रहेगा तो छह सात इसको लिख सकते हैं। यही आपके सवाल का बिल्कुल सही जवाब है। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला सवाल है, प्रथम पंद्रह विषम संख्याओं का औसत क्या है? पहले की पंद्रह विषम, पंद्रह विषम पहले की, देखिए पहले की पंद्रह विषम उसने बोला है तो पंद्रह का क्या कर लो आप, डबल कर लो, यानी कि तीस हो जाएगा। और तीस में क्या होगा, पंद्रह सम संख्याएँ होंगी और पंद्रह विषम होंगी। ये बात आपको अच्छे से मालूम है, पंद्रह सम तो पंद्रह विषम, ठीक है। अब ये तीस तो सम संख्या है, लेकिन तीस से पहले वाली जो संख्या होगी उनतीस, वो विषम होगी। इतनी बात क्लियर हुई। जैसे कि एक, तीन, पांच, सात, ऐसे कहां तक पहुंचेंगे, उनतीस तक पहुंचेंगे। अब एक से लेकर उनतीस तक हमारे पास पंद्रह विषम संख्या हो गई, क्योंकि एक संख्या को छोड़ के चल रहे हैं। अब अंतर देख लो, एक और तीन में दो का अंतर, तीन और पांच में दो का अंतर, पांच और सात में दो का अंतर। जब अंतर समान रहे तो क्या करते हैं, first plus last divided by two. तो फर्स्ट संख्या आपकी एक है, लास्ट संख्या ट्वेंटी नाइन है, डिवाइडेड बाई टू कर दो, उनतीस और एक तीस हो जाएगा, डिवाइडेड बाई टू कर दो, आंसर आपको पंद्रह मिल जाएगा। खत्म सवाल। बताइए कोई ज्यादा समय लगेगा? चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला सवाल है, सौ तक के सभी विषम संख्याओं का औसत क्या होगा? सौ तक सभी विषम संख्या औसत। अब उसने क्या बोला, तक। मैं क्या कह देता हूं, मैंने आपको क्या समझाया, अगर उसने तक कह दिया तो उससे आगे हमें नहीं जाना, सौ से आगे हमें जाना ही नहीं है। सौ तक उसने बोला है और विषम संख्या है, तो सौ तक जब उसने बोला है तो सौ में पचास संख्या सम होंगी और पचास विषम, पचास सम तो पचास विषम, ठीक है। विषम बोला है ना, ये तो सौ नंबर वाली सम संख्या है, तो सौ से पहले यानी कि निन्यानवे आपकी विषम संख्या है। क्लियर? जैसे एक, फिर तीन, पांच, सात, ऐसे कहां तक जाएंगे आप, निन्यानवे तक जाएंगे, ये आपकी विषम संख्या होगी। चलिए एक और तीन में दो का अंतर, तीन और पांच में दो का, पांच और सात में दो का, यानी कि अंतर समान चल रहा है, तो first plus last divided by two ले लेंगे, निन्यानवे और एक सौ हो जाएगा, डिवाइडेड बाई टू कर दो, आंसर आ जाएगा आपका पचास। ये आपके सवाल का बिल्कुल सही जवाब, बिल्कुल सही। अब देखते हैं अगला प्रश्न।
अगला सवाल है, प्रथम दस तक के विषम के विषम संख्याओं की वर्गों का औसत बताएं। देखिए कितना सवाल घुमा फिरा के दिया, ऐसा दिया गया कि विषम के विषम संख्याओं के वर्गों का औसत। कोई बात नहीं, सवाल आपको अच्छे से मालूम है। दस तक यानी कि दस से आगे नहीं जाना, इतना तो क्लियर हुआ। विषम के विषम संख्याओं के वर्गों का औसत यानी कि यह समझिए कि दस संख्याओं के विषम संख्याओं के वर्गों का औसत क्लियर है, यानी कि एक, तीन, पांच, सात, नौ, ये संख्या है ना हमारे पास। दस तो सम संख्या है ना, विषम की बात बोला है तो दस तक यानी कि नौ पे ही विषम संख्या रुक जाएगी, उससे आगे विषम संख्या नहीं है। फॉर्मूला नोट कर लेना इसके लिए, n into n plus two divided by three. N की वैल्यू आपके पास नौ है इंटू एन की वैल्यू नौ, नौ में जोड़ देंगे दो, ग्यारह हो जाएगा, डिवाइडेड बाई तीन करो, तीन से नौ कट जाएगा तीन बार में, ग्यारह का तीन से मल्टीप्लाई कर दो, तैतीस आपके सवाल का सही जवाब, तैतीस आंसर हो गया भाई। चलिए अब देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है, पहली पांच अभाज्य संख्याओं का औसत क्या होगा? पहली पांच अभाज्य संख्याओं का औसत। चलिए अभाज्य संख्या है ना, सबसे पहली अभाज्य संख्या दो होती है, उसके बाद में तीन होती है, उसके बाद में पांच, फिर सात, और सात के बाद अभाज्य संख्या ग्यारह, ये पांच हो गई भाई। इसमें कोई ट्रिक काम नहीं करता, अभाज्य संख्याओं में कोई भी ट्रिक काम नहीं करता। इनको आप लिख के जोड़ेंगे पहले, फिर जो योग आ जाएगा जोड़ने के बाद उसमें जितनी संख्या उतनी से डिवाइड। दो और तीन पांच और पांच दस, सात सत्रह, सत्रह में ग्यारह जोड़ दो अट्ठाईस, योग हो गया अट्ठाईस। संख्या पांच है, पांच से कर दो डिवाइड, पांच पचे पच्चीस, तीन बचेगा नहीं जाएगा, दशमलव लग जाएगा, तीस हो जाएगा, पांच छह तीस, यानी कि पांच दशमलव छह बिल्कुल सही जवाब है। याद रखना अभाज्य संख्याओं में कोई ट्रिक नहीं लगता, संख्याओं को जोड़ के जितनी संख्या है उतनी से डिवाइड कर दो, सही औसत तभी पता लगेगा। तो दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया है, लाइक और शेयर जरूर करें, इतना काम जरूर करके जाएं। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।